Hi friends, welcome to Chetna's kitchen. तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं बैंगन का भरता, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। फ्रेंड्स, baingan ki sabji तो हम खाते ही रहते हैं, लेकिन बैंगन का भरता है ना, वो बहुत ही कम बनाते हैं। तो आज की रेसिपी उसी की है और आज हम बिल्कुल सिंपल तरीके से बैंगन का भरता बनाएँगे, जो सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है और बच्चों को बहुत पसंद आएगा और बच्चों को पता भी नहीं चलेगा ये कि ये बैंगन से बनाया है हमने, इतनी ज़्यादा टेस्टी ये सब्ज़ी बनती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें बैंगन लेने हैं, बड़े साइज़ के बैंगन जब भी भरता बनाते हैं तो बड़े और मोटे साइज़ के लेने हैं। उसके बाद में इसको हमें क्या करना है, तेल से थोड़ा सा हल्का सा ग्रीस कर लेना है। इससे क्या होगा, ये बैंगन है ना जलेंगे नहीं और अच्छे तरीके से इनकी जो परत होती है ना बाहर वाली, वो अच्छे तरीके से हट जाएगी। तो बस अब हमें क्या करना है, इसके ऊपर कट लगाना है। तो बैंगन को अलग नहीं करना है, इसके बस कट लगाना है और इसको आधा कर देना है, अलग नहीं करना, डंठल अलग नहीं करना है, क्योंकि अभी हमें इसको सेकना है। और अब हमें इसके अंदर आप चाहो तो लहसुन भी डाल सकते हो, हरी मिर्ची भी, प्याज भी, जो भी सही लगे। मैं हरी मिर्ची डाल देती हूँ ताकि जो हरी मिर्ची है वो भी हीट से अच्छे तरीके से फ्राई हो जाएगी। तो बैंगन को हमने रख दिया है गैस के ऊपर। अगर आपके पास ये स्टैंड है ना तो आप इसके ऊपर रख दोगे तो इस पर टमाटर भी आ जाएंगे और अच्छे तरीके से सिक जाएंगे। लेकिन नहीं है तो कोई बात नहीं, आप डायरेक्ट भी सेक सकते हो। तो मैंने यहाँ पे बैंगन को सेक लिया, साथ में टमाटर को भी छिलका उतार लेना। अब ये गर्म है तो बहुत ध्यान से हमें इसका छिलका उतारना है। तो पर ये जो बैंगन का छिलका है ना वो बहुत ही आसानी से उतर जाता है जब हम इस तरीके से इसको करते हैं। तो बस इधर हम मिक्सी का जार लेंगे, उसके अंदर जो टमाटर लिए थे उसका भी छिलका उतार दिया था वो डाल देंगे, प्याज डाल देंगे दो कटे हुए, हरी मिर्ची भी डाल देंगे, लहसुन भी डाल देंगे। हरी मिर्ची जो हमने बैंगन के अंदर डाली थी ना वो डाल देंगे और लहसुन भी डाल देंगे साथ में ही। यानी कि सभी चीज़ें हमें यहाँ पे इसके अंदर ऐड कर दी है और इनका हम एक फ़ाइन सा पेस्ट तैयार करेंगे। तो बस इस तरीके से ढक्कन बंद किया और इसका पेस्ट हमने तैयार कर लिया। और ये देखिएगा इस कितना शानदार पेस्ट हमारा बनके तैयार हो चुका है। चलते हैं कढ़ाई की तरफ। सभी बाकी के जो प्रोसेस थे वो पूरे हो चुके हैं। तो कढ़ाई में सबसे पहले तेल डालना है और तेल को अच्छे से गर्म करना है। उसके बाद में आधी छोटी चम्मच जीरा डालेंगे और जीरे को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। उसके बाद में हम इसके अंदर प्याज, टमाटर, लहसुन और हरी मिर्ची का जो पेस्ट बनाया था वो डाल देंगे और अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे, पका लेंगे इस पेस्ट को। बहुत ही अच्छी ये सब्ज़ी बनती है गाइस बैंगन का भरता। एक बार ज़रूर ट्राई करना अगर नहीं बनाया। वैसे कई तरीके से बनता है बैंगन का भरता, आज हम बहुत ही यूनिक से तरीके से ये रेसिपी बनाएंगे, बहुत ही स्पेशल बनेगी और बच्चों को खिलाने का सबसे बेस्ट बहाना होता है ये। तो बस इसके अंदर हमने मसाले डाल दिए हैं नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, लाल मिर्ची पाउडर एक से डेढ़ चम्मच के करीब, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल के और अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे।
बहुत ही प्यारा इसमें कलर आ जाता है और बहुत ही शानदार हमारी जो सब्ज़ी है, बैंगन का भरता है, वो बनके तैयार होने वाला है। तो ये देखिएगा इस गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम ही रखेंगे। मसाले हमारे अच्छे तरीके से पक चुकी हैं और जो ग्रेवी है वो भी काफ़ी अच्छे तरीके से पक चुकी है। तो इसको हमें अच्छे से पकाना बहुत ज़रूरी होता है, तभी जो बैंगन का भरता का जो टेस्ट है ना वो अच्छा पाएगा। तो बस इसके ऊपर पानी डाला हमने इसके अंदर आधा गिलास के करीब और पानी को हमें अच्छे से मिक्स कर देना है ताकि जो मसाले और ग्रेवी है ना वो काफ़ी अच्छे तरीके से पक जाए। इसके ऊपर लगाएँगे ढक्कन और ढक्कन लगा के इसको एक से डेढ़ मिनट तक पका लेंगे। एक से डेढ़ मिनट के बाद में देखेंगे जो ग्रेवी है और जो मसाले हैं वो काफ़ी अच्छे तरीके से पक चुकी है और बहुत ही गज़ब की हमारी ये बैंगन के भरते की रेसिपी है वो बनके तैयार होने वाली है। तो अब हमें क्या करना है, जो हमने बैंगन लिया था ना सेक के, उसको मैंने पीस लिया है मिक्सी के जार के अंदर। आप चाहो तो उसको कूट भी सकते हो, दरदरा रख सकते हो अगर आपको सही लगे, लेकिन यहाँ पे बच्चों को खिलाने का अच्छा बहाना है, बच्चों को बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि बैंगन का भरता है और वो बहुत ही खुश होकर अच्छे से खाएँगे। तो मैंने इसीलिए ये क्या किया, जो बैंगन था उसको अच्छे से पीस लिया है मिक्सी के जार के अंदर और ग्रेवी के अंदर अच्छे से मिक्स कर दिया है और बस इसको थोड़ा सा हल्का सा पका लेंगे ताकि जो मसालों का टेस्ट है और प्याज, टमाटर, हरी मिर्ची का टेस्ट है वो इसके अंदर चला जाए और एक से डेढ़ मिनट के बाद में इसको अलग बर्तन में निकाल देंगे। तैयार है गाइस आज का हमारी ये बहुत ही स्पेशल और शानदार सा बैंगन के भरते की रेसिपी जो सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है, ख़ास करके बच्चों को। तो बस आज की हमारी बहुत ही शानदार और चटपटी सी, स्पेशल सी, मज़ेदार सी और बहुत ही गजब की आसान सी रेसिपी है बैंगन के भरते की, वो तैयार होने वाली है। हो चुकी है गाइज़ ये रेसिपी तैयार खाने के लिए। तो ओके फ्रेंड्स, I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस कर देना और लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। और आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना, सबको बहुत पसंद आएगी, खास करके बच्चों को। ओके फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।